नमस्कार, आप देख रहे हैं sports Chat और खबर जुड़ी हुई है Sanju Samson से। और Sanju Samson की खराब किस्मत कह लें इसको या जो भी कह लें, लेकिन एक बार फिर से उन्हें लॉन्ग रन नहीं मिलने जा रहा है। एक मैच के बाद ही वो बाहर हो गए हैं team india से, लेकिन इस बार उन्हें बाहर किया नहीं गया है। आ, उनकी खराब किस्मत है। दरअसल पहले टी ट्वेंटी I में जो कि मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया, हालांकि आ, उनकी बल्लेबाजी को लेकर जरूर सवाल उठा। एक चांस मिला था, छक्का मारने जा रहे थे, फिर दूसरी गेंद पे दोबारा से वही ट्राई किया, बाल बाल बचे थे पहली गेंद पे, दूसरी गेंद पर कैच आउट हो गए और महज पांच रन बनाकर वो आउट हो गए। आ, लेकिन इसके अलावा जब वो फील्डिंग कर रहे थे तो पहले ही ओवर में शिवम मावी की गेंद पर जरूर उन्होंने ट्राई किया, कैच पकड़ लिया था, लेकिन वो जमीन पर गिरे, लेकिन चोट उन्हें उससे नहीं लगी है। दरअसल वो नी इंजरी के चलते अगले दोनों टी ट्वेंटी I matches से रूल्ड आउट कर दिए गए हैं और श्रीलंका के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज है उससे बाहर हो गए हैं। लेकिन तेरहवां ओवर और चौदह दूसरी गेंद, माफ कीजिएगा, वहां पर उमरान मलिक गेंदबाजी कर रहे थे और दसुन शनका ने कट किया और डीप थर्ड रीजन पर, डीप थर्ड मैन रीजन पर जहां पर Sanju Samson फील्डिंग कर रहे थे, वो तेजी के साथ भागकर उन्होंने फील्डिंग किया, लेकिन उनका घुटना जो था वो ग्राउंड में फंस गया और जो टर्फ होता है, जो ग्रास होती है, वो मिट्टी वहां से निकल गई, घास भी वहां से निकल गई और जो चौका तो गया ही और उमरान मलिक बहुत खुश नहीं थे। तो वहां पर वो बाउंड्री गई, लेकिन वहां से उनकी जो घुटने में थोड़ा सा इंजरी की बात अगले दिन सामने आई, जिसमें उनको मुंबई में ही रोका गया। वो टीम के साथ पुणे ट्रैवल नहीं किए जहां पर दूसरा टी ट्वेंटी I हो रहा है और वहां पर स्कैन्स हुए उनके और स्कैन्स के बाद बीसीसीआई ने ये स्टेटमेंट दिया है जो आप देख रहे हैं। इस स्टेटमेंट में साफ तौर पर बीसीसीआई ने कहा है कि उनका जो स्कैन हुआ है उसमें उनको अभी फिलहाल रेस्ट और रिहैबिलिटेशन के लिए कहा गया है। तो ऐसे में वो अगले दो मैचेस के लिए बाहर हो गए, इस सीरीज से रूल्ड आउट कर दिए गए हैं। तो Sanju Samson की किस्मत खराब कह लीजिए, क्योंकि अभी तक उनको जो सबसे लंबा रन मिला है वो तीन मैचों का मिलता था और ये सोचा जा रहा था, ये माना जा रहा था कि इस बार उन्हें छह मैचेस का रन मिल सकता है, यानी कि तीन श्रीलंका, तीन न्यूजीलैंड, लेकिन अब वो एक मैच के बाद ही बाहर हो गए। लेकिन किस्मत खुल गई है JITEsh Sharma की। अब JITEsh Sharma कौन है? JITEsh Sharma Vidarbha के wicketkeeper बल्लेबाज हैं, जिन्होंने इस साल 2022 में पंजाब के लिए cricket खेला, आईपीएल में पंजाब और वह पंजाब किंग्स के लिए, और वहां पर उन्होंने उनतीस से ज्यादा की औसत से रन बनाए और कुछ तेज तर्रार पारियां खेली। अर्धशतक नहीं आया, लेकिन तेज तर्रार पारियां उन्होंने खेली लोअर डाउन द ऑर्डर आकर और बहुत ही सहज दिखाई दिए। लेकिन इसमें जो स्ट्राइकिंग फीचर था वो था एक से ज्यादा की स्ट्राइक रेट और इस वजह से सभी की नजरों में वो आ गए। लेकिन क्या रहा है, कौन है JITEsh SHARMA, कहां से आए हैं, क्या आ, उनकी हिस्ट्री है, जल्दी से तीस सेकंड में मैं आपको बता देता हूं। उनतीस वर्षीय ये खिलाड़ी है। 2012-13 के कूच बिहार ट्रॉफी में आ, इसने पांच सौ सैंतीस रन बना दिए थे 12 पारियों में, जिसमें दो शतक एक अर्धशतक लगाया था और वहां से इसको Vidarbha की विजय हजारे टीम में जगह मिली। यानी 2013-14 का जो सीजन था लिस्टे का, वहां पर डेब्यू किया JITEsh SHARMA ने और वहां से दो सीजन इन्होंने सिर्फ लिमिटेड ओवर्स cricket खेला। उसके बाद जब सैयद मुश्ताक अली में 2015-16 के सीजन में ये थर्ड हाईएस्ट रन गेटर भी रहे, लेकिन किसी की नजर में नहीं आए। वहां से फिर मुंबई ने इनको 2016 सीजन खिलाया, लेकिन वहां पर उसके बाद आप देखें जो सैयद मुश्ताक अली का मैं जिक्र कर रहा हूं 2015-16 सीजन का, वहां पर इन्होंने तीन सौ तिरालीस रन एक सौ पैंतालीस, एक सौ तिरालीस दशमलव पांच एक की स्ट्राइक रेट से बनाए, जिसमें उन्होंने एक शतक दो अर्धशतक लगाए और इसी वजह से आईपीएल 2016 में मुंबई इंडियंस ने इन्हें 10 लाख रुपए में खरीदा था। लेकिन रणजी डेब्यू इनका हुआ 2015-16 में और वहां पर यह कुछ खास नहीं कर सके। 180 रन 18 की औसत से इन्होंने बनाए, लेकिन इनका जो ब्रेक थ्रू रहा वो रहा 2022 का आईपीएल सीजन पंजाब किंग्स के लिए खेलते हुए इन्होंने 30 के करीब औसत से एक सौ तिरसठ की स्ट्राइक रेट से, जहां से इन्होंने बताया कि मैं इस तरीके से मैच फिनिश कर सकता हूं और JITEsh SHARMA की किस्मत खुल गई है। लेकिन क्या जितेश को मौका मिलेगा? फिलहाल पुणे के मुकाबले में ऐसा लग रहा है कि मौका मिलने जा रहा है राहुल त्रिपाठी को। जितेश को अभी भी मौके का इंतजार शायद करना पड़ सकता है। अगर भारत जीत जाता है तो शायद थर्ड टी ट्वेंटी आई में उन्हें मौका मिले, और मौका मिले तो क्या ये खिलाड़ी भुनाएगा? आप जरूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये खबर कैसी लगी और आपकी क्या राय है। आप देख रहे हैं sports Chat, मैं हूं shashank singh, नमस्कार।